Hello everyone, ITI Bharat skill YouTube channel दोस्तों आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों हमारी क्लास है Employability Skills। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी तो Playlist में जाएंगे, Employability Skills 1st Year के नाम से बनी है और Employability Skills 2nd Year के नाम से बनी है। जो सेकेंड ईयर वाले हैं वहाँ सेकेंड ईयर वाले देख लेना, जो कॉमन क्लासेस हैं वो common classes first year second दोनों दे सकते हैं, ठीक है। तो सभी के लिए ट्रेड के लिए कॉमन सब्जेक्ट है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और जितने भी क्वेश्चंस दोस्तों ये करवा रहा हूँ आपके निमी क्वेश्चन बैंक से ही करवा रहा हूँ और यहाँ से आपका एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। बस वीडियो के एंड तक बनी रहेगा, बिल्कुल स्किप ना कीजिएगा। जो भी मैं आपको क्वेश्चंस करवा रहा हूँ उनका कमेंट करते जाइएगा, ठीक है। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो हमारा आज का जो टॉपिक रहेगा कम्युनिकेशन स्किल यानी कि संचार कौशल। तो इससे संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं नीमी के उन सभी को कवर करेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन का हम दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन दिया गया यहाँ पर पूछा गया है, मीनू परीक्षा से पहले उसकी मदद करने के लिए अपनी दोस्त रीता को धन्यवाद दे रही है, तो मी जो मीनू को क्या कहना चाहिए, मतलब मीनू को क्या कहना चाहिए इसके बारे में बताना। मतलब कि Rita I am so sorry ये कहना चाहिए। ऑप्शन बी दिया गया है रीता मैं आपको बाद में देखूंगा, है ना। ऑप्शन सी हमारा दिया गया रीता आपकी सभी मदद के लिए धन्यवाद। ऑप्शन डी है रीता धन्यवाद। तो बताएं इसमें से कौन सा राइट आंसर होगा। सभी अच्छे से क्वेश्चंस पढ़ें और उसका राइट आंसर कमेंट करके बताएं जल्दी से। जितने भी स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करेंगे, एक भी ऐसा नहीं जो कमेंट नहीं करेगा। तो बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो भी साथ इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number C is correct answer होगा, यानी कि होगा हमारा ऑप्शन सी, मतलब कि रीता आपकी सभी मदद के लिए क्या कर रही है, धन्यवाद। Option number C is correct answer होगा, ठीक है। इसको आप समझ चुके होंगे, इसका तो सभी ने आंसर दे दिया है। अगला हमारा क्वेश्चन दोस्तों देखो, क्वेश्चन में पूछा गया वेरी इंपॉर्टेंट है कि संचार क्या है। तो संचार है क्या ये इसके बारे में पूछा गया। जो हमारा फर्स्ट दिया गया है encoding is greater than decoding, option B हमारा दिया गया भेजें ग्रेटर देन प्राप्त, ऑप्शन सी हमारा प्राप्तकर्ता ग्रेटर देन प्रेषक, ऑप्शन डी है डिकोडिंग ग्रेटर देन इनकोडिंग। तो बताएं इसमें से राइट आंसर कौन सा होना चाहिए चार ऑप्शन से। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों आपके एग्जाम के लिए, तो बताएं इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा ऑप्शन नंबर इज ए उनका करेक्ट आंसर होगा, यानी यहाँ आएगा आपका क्या, एनकोडिंग ग्रेटर देन डिकोडिंग इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अगला हमारा दोस्तों क्वेश्चन में पूछा है, क्वेश्चन को अच्छे से जरूर पढ़िए। क्वेश्चन दिया, शिक्षक ने कहा प्रयोग का विषय पृष्ठ के ऊपरी दाएं कोने पर लिखे, यह है, मतलब क्या चीज़ है, ऑप्शन बताया। ऑप्शन फर्स्ट हमारा दिया गया है एक स्पष्ट रूप से संप्रेषित निर्देश है, ऑप्शन बी हमारा दिया गया एक दोस्ताना अनुरोध है, ऑप्शन सी हमारा समझने के लिए स्पष्ट नहीं है, ऑप्शन डी हमारा एक दोस्त से माफ़ी। तो इसमें से कौन सा राइट होगा जल्दी से कमेंट करके बताएंगे सभी साथी जल्दी से।
जितने भी स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करा करें, क्योंकि आपके पास ज़्यादा समय नहीं बचा। आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तो क्वेश्चंस आपको आसानी से याद हो जाएंगे। तो बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा ऑप्शन नंबर ए उनका राइट आंसर होगा, यानी कि यहाँ आएगा एक स्पष्ट रूप से संप्रेषित निर्देश का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा। क्वेश्चन में दिया गया कि अंकित ने गलती की और रिया उसे बताना चाहती है और रिया को कहना चाहिए, क्या कहना चाहिए? ऑप्शन सी है मुझे माफ़ करें, ऑप्शन बी हमारा दिया गया आप एक बुरे व्यक्ति हैं, ऑप्शन सी हमारा है मुझे आपसे कुछ बात करनी है, ऑप्शन डी हमारा है क्या हम कुछ खा सकते हैं। तो बताएं इसमें से कौन सा राइट आंसर होना चाहिए। देख सकते हैं यहाँ बोला अंकित ने गलती की और रिया उसे बताना चाहती है, रिया को क्या कहना चाहिए। तो बताएं इसमें से करेक्ट करेंगे जल्दी से कमेंट सभी साथी। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा option number C is correct answer होगा। यहाँ पर आएगा मुझे आपसे कुछ बात करनी है, इसका राइट आंसर होगा option number C is correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। क्वेश्चन में दिया गया दोस्तों जब कोई कम्यू सॉरी सर कम्युनिकेटर त्रुटियों को इंगित करने के लिए कठोर शब्दों का प्रयोग करता है तो यह होगा, तो क्या करेंगे? अच्छी तरह से प्राप्त हो, मुद्दे का समाधान, ऑप्शन सी हमारा अधिक समस्याओं का कारण बनता है, ऑप्शन डी हमारा रिसीवर की मदद करें। तो दस में से राइट कौन सा होगा जल्दी से, तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा चार ऑप्शन में से। तो जो भी साथ इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा ऑप्शन नंबर आपका सी इज करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पर आएगा क्या, अधिक समस्याओं का कारण बनता है, यानी क्या होता है जब कोई कम्यूटेटर रिक्तियों की इंगित करने के लिए कठोर शब्दों का प्रयोग करता है तो क्या होता है अधिक समस्याओं का कारण बनता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगला हमारा क्वेश्चन दोस्तों ये रहा। क्वेश्चन में देख सकते हैं, क्वेश्चन को अच्छे से ध्यानपूर्वक पढ़िए। क्वेश्चन में दिया गया प्रभावी संचार की पहचान कैसी होती है, तो इसके बारे में बताना। ऑप्शन ए हमारा भाव आवाज़ का लहाजा, ऑप्शन सी हमारा शरीर की भाषा, ऑप्शन डी हमारा ऊपर के सभी। तो इसमें से कौन सा राइट आंसर होगा सभी साथी कमेंट करना और सभी को याद होना चाहिए। मतलब प्रभावी संचार कैसा होना चाहिए, इफेक्टिव कम्युनिकेशन कैसा होना चाहिए, जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर। और ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताएं इसका राइट आंसर कौन सा है। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा option number D is correct answer होगा, यानी कि ऊपर के सभी के सभी क्या होंगे, भाव और आवाज़ का लहाजा और शरीर की भाषा ही क्या होता है, प्रभावी संचार की पहचान होती है।
अगला हमारा दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दिया, क्वेश्चन में पूछा गया क्रोधी व्यक्ति की हाव भाव क्या होगी, मतलब कोई अगर क्रोधी व्यक्ति है तो उसका हाव भाव कैसा होता है, तो इसके बारे में बता, शांत होता है, दोस्ताना होता है, आक्रामक होता है, ऑप्शन डी है आराम और जो सुखदायक होता है। बताएं इसमें राइट आंसर सभी को याद होगा इसका, तो राइट आंसर सभी कमेंट करके बताएंगे, जितने भी स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करके बताएं जल्दी से। तो जो भी स्टूडेंट्स का राइट आंसर कर रहे हैं हमारा option number C is correct answer होगा, यानी कि कैसा होगा, आक्रामक। मतलब आपने देखा हो कोई अगर क्रोधी व्यक्ति है तो उस पर कैसा भाव रहता है, आक्रामक रहता है, मतलब गुस्सा रहता है। तो इस कौन सा राइट आंसर होगा, option number C is correct answer होगा। और ये आपकी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको अच्छे से आप याद करते चलें। जितने भी क्वेश्चंस करवा रहे हैं सभी न्यूमेरिक पैटर्न से ही आएंगे, इससे बाहर एक भी नहीं जाएगा। तो क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया है कि अपने संचार कौशल में सुधार करने का एक तरीका है, तो कौन सा एक तरीका है इसका नाम बताना है। ऑप्शन हमारा फर्स्ट दिया अकेले अभ्यास, ऑप्शन बी हमारा दिया दोस्तों के साथ अभ्यास करना और प्रतिक्रिया प्राप्त करना, option D sorry option C हमारा दिया दी गई किसी प्रतिक्रिया को अस्वीकार करना, ऑप्शन डी हमारा दूसरों को देखते रहो। तो बताएं इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा। तो सभी साथी इसका राइट आंसर कमेंट करेंगे जल्दी से, इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number B is correct answer होगा, यानी कि हमें क्या करना चाहिए, दोस्तों के साथ हमें क्या करना चाहिए, अभ्यास और प्रतिक्रिया करना प्राप्त करना चाहिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों आपकी एग्जाम के लिए, जो भी बता रहा हूँ मैं आपको, इनको अच्छे से याद जरूर करते चलें। तो क्वेश्चन दोस्तों हमारा अगर अगला दिया गया, अरे मैं सरल हूँ और मैं अहमदाबाद से हूँ, मुझे दौड़ने और यात्रा करने के लिए बहुत शौक है, यह एक है क्या, औपचारिक परिचय है, और ऑप्शन बी हमारा अनौपचारिक परिचय, ऑप्शन सी हमारा है ऊपर के दोनों, या ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, सभी साथी कमेंट करेंगे, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए चार ऑप्शन में से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा option number B is correct answer, यानी अनौपचारिक परिचय। जैसे कि मैं, अरे मैं सरल हूँ, मैं अहमदाबाद से हूँ, मुझे दौड़ने और यात्रा करने में बहुत शौक है। तो ये क्या है, एक अनौपचारिक परिचय माने इनफॉर्मल इंट्रोडक्शन है, ठीक है। अगला हमारा दोस्तों क्वेश्चन दिया है, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए। क्वेश्चन में दिया गया अध्ययन के स्थान, शाखा और विशेषज्ञता का विवरण के दौरान सूचित किया जाना चाहिए। तो कब सूचित करा, एक साक्षात्कार में, दोस्ताना चैट, ऑप्शन सी हमारा एक समूह में चर्चा, ऑप्शन डी है बहस। तो इसमें से राइट बताना कौन सा हो सकता है चार ऑप्शन में। जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं सभी वीडियो कमेंट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप में जरूर शेयर करें। तो बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा ऑप्शन नंबर इज ए इसका करेक्ट आंसर हो, यानी एक साक्षात्कार इसका राइट आंसर हो, मतलब एक अभ्यास के स्थान, शाखा और विशेषज्ञता का विवरण के दौरान सूचित किया जाना चाहिए, तो वो एक साक्षात्कार इसका राइट आंसर होगा।
तो अगला दोस्तों हमारा क्वेश्चन में पूछा गया क्वेश्चन को देखिए यहाँ पर, जब आप भाषण देते हैं तो यह हमेशा के लिए बेहतर होता है। मतलब किस, मतलब अगर आप भाषण देते हैं तो हमेशा के लिए कहाँ बेहतर होगा? ऑप्शन ए हमारा दिया गया स्थिर खड़े हो जाओगे, ऑप्शन बी हमारा दिया झुक कर खड़े हो जाओगे, ऑप्शन सी हमारा एक जगह से दूसरी जगह तेजी से चलें, ऑप्शन डी हमारा दिया सीधे खड़े हो और मंच पर थोड़ा आराम से चले। तो बता इसका राइट आंसर कौन सा होगा, और सभी को याद होगा इसका राइट आंसर जितने भी स्टूडेंट हैं, तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर। तो जो भी साथ इसका राइट आंसर करेंगे option number D is correct answer होगा, यानी कि होता है कि सी, मतलब सीधे खड़े हो जाओ और मंच पर थोड़ा आराम से चलो, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा, क्वेश्चन में देख सकते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया टेलीविज़न पर संचार सॉरी समाचार संवा संवाददाताओं को का उचित स्तर बनाए रखने की आवश्यकता होती है। कहाँ पर? आवाज़ का, या फिर दिया आँख से संपर्क का, ऑप्शन सी दिया असमान दिया गया है, और आपको दिया गया यहाँ पर एक मिनट डी वाला ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर कट हो गया, तो मैं आपको बता देता हूँ। तो डी वाला था ऊपर के सभी, मतलब सभी, तो इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा सभी साथी बताएंगे इसमें से कौन सा होना चाहिए। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे option number D is correct answer होगा, यानी कि ये आवाज़ और आँख से संपर्क और आसान, ये सभी के सभी क्या आएंगे। टेलीविज़न पर संचार समाचार और संवाददाताओं को किसके द्वारा आवाज़ और आँख संपर्क और आसान का उचित स्तर बनाए रखने के लिए आवश्यकता होती है। अगला दोस्तों हमारा क्वेश्चन दिया, क्वेश्चन में दिया प्रभावी ढंग से अपना परिचय देते से देने से स्थान की पूर्ति करना के बीच एक अच्छा प्रभाव पैदा करने में मदद मिलती है। तो कैसा होता है भविष्य के दोस्त, ऑप्शन बी हमारा शिक्षकों, ऑप्शन सी हमारा दिया गया भविष्य के नियोक्ता, ऑप्शन डी है ऊपर के सभी। तो इसमें तो कौन सा राइट आंसर हो सकता है, मतलब प्रभावी ढंग से अपना परिचय देने का मतलब किस चीज़ को डिपेंड करता है, बताएं इसमें चार ऑप्शन से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number D is correct answer होगा, यानी ऊपर के सभी के सभी, मतलब भविष्य के दोस्त और शिक्षकों और भविष्य के नियोक्ताओं को क्या करते हैं आप अच्छा प्रभाव पैदा कर सकते हैं, ठीक है, इसके द्वारा, किसके द्वारा आप अपना प्रभावी ढंग से परिचय देने पर, ठीक है। अगला हमारा दोस्तों क्वेश्चन देख सकते हैं, क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया है कि यदि कोई खुले विचारों वाला है और दूसरों की मान्य राय के आधार पर अपना दृष्टिकोण बदलने को तैयार हो तो वो क्या है? एक अच्छे संचारक हैं, ऑप्शन बी हमारा कठोर संचारक, ऑप्शन सी हमारा गरीब संचारक, ऑप्शन डी है मुश्किल संचारक। तो इसमें राइट आंसर कौन सा होगा? जितने भी स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करें। अगर चैनल पर पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर शेयर करें। तो जल्दी से बताएं, अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया, इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए? तो जो भी साथ इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number A is right answer होगा, यानी अच्छे संचालक इसका राइट आंसर होगा। अगला हमारा दोस्तों क्वेश्चन दिएगा, क्वेश्चन पूछा गया, जब कोई दूसरा व्यक्ति बात कर रहा हो तो एक अच्छा संचारक हमेशा होगा, तो कैसा होगा? ध्यान से सुनो, धैर्य रखें। ऑप्शन सी हमारा बहुत सारे प्रश्न, ऑप्शन डी है ए और बी, इसमें से राइट कौन सा होगा ये बताना है, जल्दी से कमेंट करेंगे सभी साथी। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number D is correct answer होगा, यानी ए और बी इसका राइट आंसर होगा। अगला हमारा दोस्तों क्वेश्चन, क्वेश्चन में पूछा गया जिस व्यक्ति से आप बात कर रहे हैं उसके लिए हमेशा शब्दों का चयन करना महत्वपूर्ण है, क्यों है इसके बारे में बताना। ऑप्शन ए हमारा दिया गया, ये दर्शाता है कि आप उनके साथ संवाद क्या करते हैं, रुचि नहीं रखते हैं, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन बाकी कट हो गए, मैं आपको बता देता हूँ। ऑप्शन जो आपका सोलह का जो है फर्स्ट मैंने आपको बताया, दूसरा जो हमारा होगा अपना शब्द दिखाने की ज़रूरत, ठीक है, ये चीज़ें थी इसमें ऑप्शन ए बी और सी और डी में, ठीक है। अगर इसमें राइट आंसर की अगर बात की जाए कौन सा होना चाहिए तो मैं आपको बता देता हूँ। तो इसका जो तो राइट आंसर हमारा होगा option number C is correct answer होगा, यानी कि जो होगा ऑप्शन सी हमारा है दूसरे व्यक्ति को आपके संदेश को समझने की ज़रूरत है, तो ये option number C is correct answer होगा। इसमें नहीं लिखा है लेकिन आप इसको जो राइट आंसर मैं बोल रहा हूँ उसको याद रखना, क्या होगा, दूसरे व्यक्ति को आपके संदेश को समझने की ज़रूरत है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला दोस्तों हमारा क्वेश्चन दिया, क्वेश्चन पूछा गया है गैर मौखिक अभिव्यक्तियों में निम्नलिखित में से कौन सा पहलू शामिल है, तो उस पहलू जो शामिल है उसका नाम बताना। तो सभी साथी कमेंट करें जल्दी इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number D is correct answer है, यानी कि ऊपर के सभी के सभी, मतलब अच्छा नेत्र संपर्क, खड़ा होना या बैठने की स्थिति और मुस्कुराना, option number D is correct answer होगा। तो अगला हमारा दोस्तों क्वेश्चन दिया, क्वेश्चन पूछा गया यदि हम संवाद करते हैं तो रिश्तान पर ध्यान देना महत्वपूर्ण है, किस पर देंगे, हमारी मौखिक अभिव्यक्ति पर, ऑप्शन बी हमारी अशाब्दिक अभिव्यक्ति पर, ऑप्शन सी हमारा मौलिक और गैर मौलिक दोनों अभिव्यक्तियों पर, ऑप्शन डी हमारा दिया गया ना तो मौलिक और ना ही गैर मौखिक। बता इसका राइट आंसर कौन सा हो सकता है, चार ऑप्शन में से सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर।
तो जो भी साथ इसका राइट आंसर करेंगे option number D is correct answer होगा, यानी कि ऊपर के और ना नीचे के कोई भी नहीं इसका राइट आंसर होगा। तो दोस्तों आज की हमारी जो कम्युनिकेशन स्किल की क्लास यहीं पर समाप्त हुई। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में नए क्वेश्चनों के साथ। तो आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगे, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर शेयर करें। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।